हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अमन एनलेसिस में तो दोस्तों डाउट सेशन का ये फोर्थ पार्ट है और इस वीडियो में हम लोग बहुत सारे इंपोरेंट ऐसे कमेंट से जो आप लोगों ने मेरे से पूछे हैं उनका आंसर देने वाला हूँ तो इस वीडियो को पूर ब्लैक अन वाइट में लेकर जाना है आप देख सकते हैं बहुत सारे बच्चों ने पूछा तो मैंने सोचा कि इसके बारे में आपको वीडियो बना के बता देता हूँ कि जो आपका एड्मिट कार्ड है वो ब्लैक अन वाइट चलेगा ठीक है कलर ले जाने की कोई पहनना है तो मेरे दोस्त आप लोगों को जो मास्क है वो भी पहन सकते हो आप और फेस शील्ड है वो भी पहन सकते हो ठीक है ऐसा जरूरी नहीं है कि फेस शील्ड पहनना कंपलसरी है दोनों में से कोई एक जो भी आप लोगों के पास है आप वो चीज वहाँ पर पहन के ज सकता हूँ, तो दोस्तो वैसे तो क्या है, जितने भी बच्चे भी जो दोनों का application form fill किये थे, यानि कि NDA1 और NDA2, तो दोनों का admit card एक ही आया है, क्योंकि exam एक ही दिन है, और center भी एक ही है लेकिन अगर बच्चों ने गलती की थी, दोनों को apply करने के लिए तो उन दोनों का अलग-अलग admit card आया है ठीक है, तो आप अपने according अप किसी में भी दे सकते हो paper ऐसा कोई compulsory नहीं है कि आप किसी एक में देना चाहते हो, आप जिसमें भी eligible हो, चाहे अगर आप NDA1 के लिए eligible हो, तो NDA1 का दो NDA2 के लिए हो, तो NDA2 का दो ठीक है, लेकिन आप दोनों जगा तो दे नहीं सकते है at a time, आपको बाद समझा रही है और एक तीसरा doubt है, जो कि बहुत से बच्चों ने पूछा मेरे से, कि अधार card पे photo बच्पन की है यानि कि छोटी है photo और भी एक ओर doubt जैसे पूछाए कि मेरे अधार card में जो photo है 7th class की है, तो कोई दिक्कत तो नहीं होगी तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आपका अधार card पे चाहे चैसी photo हो, दिक्कत कोई नहीं होने वाली चाहे आपने कोई भी मतलब जो photo है कितने भी पुरानी लगी हो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि केवल अधार card केवल photo से नहीं आपको judge किया जाता ठीक है, बहुत सारे चीज़े होती है और इसके साथ बता दूँ कि बच्चे पूछने की कोई photograph भी लेकर जानी होती है तो ऐसा photograph ले जाने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हो कि एक तरीके से लेकर जाना चाहते हो तो एक passport size photograph अपने आप bag में रख सकते हो तो जो भी चीज़ आप लेकर जा रहे हो ठीक है, वैसे कोई जरूरी नहीं है compulsory नहीं है, क्योंकि वहाँ पर photograph का कोई भी काम नहीं होता और pen का आप पूछ रहे हो तो दोस्त pen तो black ballpoint pen ही ले जाना है, ठीक है, और कोई pen लेकर नहीं जाना तो उमीद करता हूँ मैंने बहुत सारे ऐसे doubt ने जो आपकी clear की होंगे ठीक है, इस वीडियो को share करना अपने दोस्तों के साथ चलता हूँ मैं, जै हिंद जै भारत